सुधा ओम ढींगरा एक सशक्त कहानीकार हैं। वे प्रवासी भारतीय लेखिका हैं। वे लगभग 40-50 दशक से विदेश में प्रवास कर रही हैं और हिंदी भाषा और साहित्य के प्रचार और प्रसार में निरंतर सक्रिय हैं। आज सुनिए उनकी लिखी हुई कहानी अनुगूंज, मेरी ज़ुबानी। मैं हूं सीमा सिंह। तापमान इतना गिर गया कि बारिश बर्फ़ बनकर बरस रही है, रुई जैसी नहीं, शीशे जैसी। उसके लिए सब अचंभित करने वाला है। कुछ दिन पहले उसने रुई जैसी बर्फ़ गिरते देखी थी और अब शीशे जैसी। गगन की नीलिमा गहरी हो चुकी है, चारों ओर घुसपुस है। घास, पेड़, पौधे और पहाड़ क्रिस्टल के लग रहे हैं, जैसे किसी ने बनाकर वहाँ जड़ दिए हों। वो उन्हें छूना चाहती है। उसे डर है कि चप्पल पहनकर घास पर चलेगी तो शीशे की घास टूट जाएगी। नंगे पांव उसने घास पर कदम रखा। पाँव की तलियों से ठंड के सेहरन शरीर को लहरा गई। वो पेड़ों को, पत्तियों को झिझकते हुए छूने लगी कि कहीं वे टूट ना जाएं। फिर वो पहाड़ की ओर बढ़ी और उस पर चढ़ने का प्रयास करने लगी। तड़ाक की आवाज़ आई, वो घबरा गई। तड़ाक की फिर आवाज़ आई और साथ ही उसे किसी के रोने की आवाज़ सुनाई दी। उसे वो आवाज़ कहीं दूर से आती महसूस हुई। उसे शीशे का रमणीय स्थल मायाजाल लगने लगा। उसे यहाँ से निकलना चाहिए और वो तेज़ी से वापस मुड़ी। घबराहट में उसके पाँव घास पर टिक नहीं रहे और वो फिसलकर हाँफने लगी। गहरी गहरी सांसें नींद में वो ले रही है। स्वप्न में पैदा हुए भय से उसके माथे पर पसीने की बूंदें उभर आईं। गोरी चमड़ी की तो चूमा चाटी होती है और मुझे थप्पड़ मारे जाते हैं। अगर मार्था के साथ ही रहना है तो मुझसे शादी क्यों की? घर की नौकरानी बनकर मैं नहीं रहूँगी, मुझे तलाक चाहिए। बिलक रही गुरमीत की आवाज़ घर की लॉबी से आ रही है। उसकी नींद टूट गई और साथ ही वो स्वप्न। उसने अपनी छाती पर हाथ रखकर सांसों को संभाला। घड़ी में समय देखा, रात के तीन बजे हैं। उसने पलंग पर करवट बदली। उसका पति पम्मी वहाँ नहीं है, वो अभी तक घर नहीं आया। उसने अपने माथे का पसीना पोछा। उसका जेठ सुखबीर जोर जोर से बोल रहा है, इस घर में तलाक नहीं होते, तलाक तो तुम्हें कभी नहीं मिलेगा, तुम्हें इसी घर में जीना मरना होगा, समझी? किसी गलत फहमी में ना रहना। उसकी जेठानी गुरमीत उग्र हो गई। तलाक तो तेरा बाऊ भी देगा, मार्था ही तुम्हारे लिए सब कुछ है तो मेरा जीवन क्यों बर्बाद किया? पाँच सालों के एक एक पल का हिसाब कोर्ट में लूँगी। उसका कहना बीच में ही रह गया। ताबड़तोड़ लातें घूसे उसे पड़ने लगे। हरामदी जनी, बाबूजी को बीच में क्यों घसीटती हो? मैं तो तेरे बीजी को भी कोर्ट में घसीटूंगी। आप सब लोग मिले हुए हो, मेरा कोई दर्द नहीं समझता। वो ज़मीन पर बैठी बेतहाशा रोते हुए और दुपट्टे से आंखें नाक पोंछते हुए तड़प कर बोली, पीट लेना मर्दा जितना पीटना है, एक फ़ोन कर दूं तो हथकड़ियाँ लग जाएं। ये मत भूल तू अमेरिका में है, यहाँ तलाक तो तेरे पुरखे भी देंगे।
बीजी बाबूजी अपने कमरे से निकलकर लॉबी में आ गए। बाबूजी की बुलंद आवाज़ गूंजी, सुखबीरे, इसने 911 को फ़ोन कर दिया तो पुलिस आ जाएगी, खामखा के झंझट में पड़ जाएंगे। चुप करा भेड़ टकीनू, बहुत गर्मी चढ़ी हुई है, कर ठंडी इसको। हर दूसरे दिन तमाशा खड़ा करती है, सोने भी नहीं देती। बाबूजी आप जाकर सो जाएं, करता हूँ इसे मैं हमेशा के लिए ठंडा। गुरमीत पुत्र चुप हो जा, इस समय बाप बेटे पर शराब हावी है, क्यों तुम अपनी हड्डियाँ तोड़वाती हो? मार्था से सुखबीरे का पल्ला मैं झुड़वाऊंगी, बस तुम थोड़ा सब्र रखो, बीजी ने मधुर और धीमी आवाज़ में कहा। पाँच सालों से आपसे यही सुनती आ रही हूँ, मेरे सब्र का बांध टूट चुका है, अब आप गिनवाएंगी? बेटी ये महलनुमा घर तेरा है, कार तेरे पास है, क्रेडिट कार्ड्स तेरे पास हैं, दिन भर कहाँ जाती हो कहाँ से आती हो कोई नहीं पूछता, जो खिला देती हो खा लेते हैं, जब नहीं खिलाती तब भी कोई कुछ नहीं कहता। बीजी मुझे ये सब कुछ नहीं चाहिए, पति चाहिए, जो पाँच सालों से आप मुझे नहीं दे पाई। अब तो मैं तलाक ही चाहती हूँ, तोड़ ले जितनी हड्डियाँ तोड़नी हैं। मनप्रीत परिवार के झगड़े को सुन रही है। रात में अक्सर उसकी नींद खुल जाती तो वो दिल्ली पहुंच जाती। शायद दिल्ली की यादें उसे कछुए के खोल से अपने भीतर समेट लेती हैं और वो स्वयं को इस असुरक्षित माहौल में सुरक्षित महसूस करती है। शादी की चहल पहल, धूम धड़ाका और उसके पापा के चेहरे की खुशी की सुधि उसके चेहरे पर प्रसन्नता ले आती। सरकारी नौकर उसके पापा और तिस पर तीन बेटियां। उसकी शादी का सारा खर्चा उसके ससुराल वालों ने किया था और दहेज भी नहीं लिया। उसके पापा कैसे खुश ना होते। उसकी मम्मी अपने भाव छिपा नहीं पाए थे। जब किसी रिश्तेदार ने कहा, मनप्रीत की मम्मी कम से कम एक बेटी की शादी का खर्च तो बच गया, वे रो पड़ी थी। उसे पता है वे सुख के आंसू थे। उसे अपने पापा से नाराज़गी भी है। उनके जिस दोस्त ने ये रिश्ता करवाया उसके ससुराल के बारे में उसने पूरा सच नहीं बताया और उसके पापा ने अपने दोस्त पर आंख मूंद कर विश्वास कर लिया। बेटी का जीवन जिस परिवार से जुड़ा है उनके बारे में गहरी छानबीन करनी चाहिए थी। शादी में ससुराल वाले कितने सभ्य और सुसंस्कृत लगे थे, पर यहाँ आकर उनका घटिया आचरण उसके सामने आया। उसके भीतर उनका डर बैठ गया है। बात बात पर वो घबराने लगी है। अपनी माँ को कुछ बताना नहीं चाहती। वहाँ सब इसी बात से खुश हैं कि बेटी विदेश में ब्याही गई, हींग लगी ना फिटकरी, रंग चोखा हुआ। वो घर फ़ोन करने से कतराने लगी है। मम्मी पापा एक ही बात करते हैं, मन तुम वहाँ सेट हो जाओ फिर हमें भी बुलाना। वो झुंझला जाती। कोई उसे ये नहीं पूछता, मन तुम वहाँ कैसे रह रही हो। उसके भीतर प्रश्न कौनते रहते हैं, विदेश जाने की इतनी ललक क्यों है देशवासियों को? विदेश जाना एक स्टेटस सिंबल सा बन गया है। यहाँ पढ़ाई के लिए आना और बात है, पर बेटियों को कैसे उस परिवार में भेज दिया जाता है जिसके बारे में स्वयं माँ बाप कुछ भी नहीं जानते होते हैं। बस किसी एक की राय पर अपने जिगर का टुकड़ा अजनबियों को सौंप देते हैं, फिर वे जैसे चाहें उनके साथ व्यवहार करें।
ये त्रासदी लड़कियां कब तक झेलेंगी? खरपतवार से उभरते प्रश्नों के उत्तर ढूंढती वो हर समय बेचैन रहती है और उसे नींद भी ढंग से नहीं आती। तिस पर जेठ जेठानी का झगड़ा भी हर दूसरी तीसरी रात उसकी नींद तोड़ देता है। वो बड़ी हैरान है कि जिंदा दिल जेठानी गुरमीत दिन भर घर के वातावरण को बहुत खुशनुमा रखती और उसे छोटी बहनों की तरह प्यार करती, पर रात को पता नहीं उसे क्या हो जाता है। पति की बेरुखी वो सह नहीं सकती। उसकी रातें भी तो गुरमीत की ही तरह ही बीतती हैं। वो अपने बारे में बहुत सोचने लगी है। उसका पति पम्मी शराब में बेसुध सुबह चार बजे से पहले कभी घर नहीं आता और आते ही शेखी बघारने लगता है। मनप्रीत यार, बीस गैस स्टेशन, चालीस सबवे, पचास टैक्सियाँ, इतना बड़ा व्यापार संभालते संभालते सुबह हो जाती है। I hope you understand. और बिस्तर पर लुढ़कते शुरू हो जाते हैं उसके खर्राटे। उसकी सांस के उतार चढ़ाव के साथ शराब की बदबू के उठते भभकों से मनप्रीत को कई बार मतली आई। विदेश में रहने वालों की वो जो कल्पना करती थी, इस घर में आने के बाद टूट कर किरचों में बिखर गई। अंदर तक वो गहरे जख्मी हुई है। अमीर गंवारू उसने अपने देश में तो कई देखे थे, यहाँ इस देश में भी। विचारों में उलझी मनप्रीत ने लाइट जलाई और कमरे से बाहर आ गई। उसका कमरा घर के निचले हिस्से में है, उसकी जेठानी का तीसरी मंजिल पर और बीच में पड़ती गोल सीढ़ियाँ जो इस तरह से बनाई गई हैं कि तीनों मंजिलों पर रहने वाले एक दूसरे को देख सकें। तीसरी मंजिल की लॉबी में बीजी, बाबूजी, जेठ और जेठानी खड़े झगड़ रहे हैं। गुरमीत उसे देखते ही लॉबी की रेलिंग पकड़कर ज्वालामुखी सी फट पड़ी। मनप्रीत, तुम्हारा हाल भी मेरा जैसा होने वाला है। पम्मी इस समय सोफी के घर पर है। इन्हें बहुएं नहीं नौकरानियाँ चाहिए। बहुएं तो इनकी गोरियाँ हैं, नौकरानियाँ यहाँ महंगी पड़ती हैं। ये शादी की आड़ में हमें नौकरानियाँ बनाकर लाए हैं। बीजी ने पीछे से उस पर धौल जमाई। चुप कर मर जानी है। गुरमीत ने बड़ी मुश्किल से अपना संतुलन ठीक किया। इससे पहले कि वो बीजी की तरफ मुड़ती, हट्टे कट्टे सुखबीर ने छरहरी गुरमीत को अपनी बाहों में ऊपर उठाया और उसके देखते ही देखते तीसरी मंजिल की लॉबी से नीचे फेंक दिया। लकड़ी के फर्श पर धड़ाम की आवाज़ के साथ गुरमीत की दिल चीरती चीख निकली और पूरा घर कांप गया। मनप्रीत जड़वत हो गई। बीजी ने दहाड़ मारकर कहा, हाय सुखबीरे, ये क्या किया? और तेज़ी से नीचे की ओर भागती हुई उसकी ओर देखकर इशारा कर कहने लगी, मनप्रीत जा अपने कमरे में, तुमने कुछ नहीं देखा, कुछ नहीं सुना। बाबूजी ने पहला फ़ोन पम्मी को किया कि वो वकील को लेकर आए और दूसरा एम्बुलेंस के लिए। मनप्रीत वहीं अपने कमरे के सामने बेसुध सी खड़ी रही। वो अपने शरीर को हिला ही नहीं सकी। बाबूजी अभी फ़ोन पर बात कर ही रहे थे कि पुलिस के सायरन की आवाज़ आने लगी। पड़ोसन जिल वुलेन ने लड़ाई की आवाज़ें, चीख और धड़ाम की आवाज़ सुनकर पुलिस को फ़ोन कर दिया था। पुलिस के पहुंचने में तीन चार मिनट भी नहीं लगे। आसपास के घरों की बत्तियां जल गईं, लोग घरों से बाहर आ गए।
गुरमीत, तूने आत्महत्या क्यों की? मैंने तुम्हें कितना समझाया कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। मैं सो रही थी और तुमने छलांग लगा दी। बीजी ने छाती पीट पीट कर रोना शुरू कर दिया। हे रब्बा, मैं क्यों सो गई? जागती रहती तो ये कभी ना होता। सुखबीर सीढ़ियों पर बैठकर रोने लगा। बाबूजी बीजी के साथ खड़े होकर रोने लगे। गुरमीत सिर के बल गिरी थी और उसका सर फट गया था। उसी पल उसके प्राण पखेरु उड़ गए। एंबुलेंस के साथ आई टीम ने उसे मृतक घोषित कर दिया। एंबुलेंस ऑटोप्सी करने के लिए उसे साथ लेकर चली गई और पुलिस अपनी कार्रवाई करने लगी। डरी सहमी मनप्रीत की सोचने समझने की शक्ति नहीं रही। वो बस आवाज़ें सुन रही है। तभी पम्मी पहुंच गया। उसके कान में उनके वकील ने कुछ कहा और उसने मनप्रीत को बाहों में लेकर सीने से लगा लिया। पुलिस सार्जेंट ने जब उससे कुछ पूछना चाहा तो पम्मी ने निवेदन किया कि इस समय उसकी पत्नी सकते में है, उसकी मानसिक स्थिति बहुत नाजुक है, कृपया उसे संभलने का समय दीजिए, वो अपना बयान जरूर देगी। अंत्येष्टि गृह में बैठी मनप्रीत को सिर्फ इतना याद है कि एक डॉक्टर आई थी और उसकी हालत देखकर उसे नींद की गोलियां दे गई थी। वो कब तक सोई रही उसे कुछ याद नहीं। पम्मी उसे तैयार करके यहाँ ले आया। कर्मकांडों के दौरान गुरमीत के लिए बीजी, बाऊजी और सुखबीर का जार जार रोना मनप्रीत को बहुत चुभा। उसे ये सब पाखंड और दिखावा लगा। ससुराल वालों के प्रति उसके मन में वितृष्णा पैदा हो चुकी है। सुरक्षा कवच बना पम्मी हर समय उसके साथ रहता है। गुरमीत को बड़ी बहन के रूप में चाहने लगी थी। अपनी आंखों के सामने उसे इस तरह जाता देख भयंकर तूफान में उखड़े टूटे वृक्ष सा वो स्वयं को महसूस कर रही है। वहीं खड़ी पड़ोसन जिल बुलेन का रोना रुक नहीं रहा। उसे बीजी, बाऊजी और सुखबीर का नाटक सुहाया नहीं। वो गुरमीत की पक्की सहेली थी। दोनों एक दूसरे के दुख सुख की साथी थीं। उसने पुलिस को अंत्येष्टि गृह से बाहर ले जाकर वो हर बात बता दी जो गुरमीत ने उसके साथ साझी की थी और साथ ही अपनी शंका भी जताई कि ये आत्महत्या नहीं हत्या है। यहाँ की पुलिस बहुत सतर्क और गति में बहुत तेज होती है। जिल वुलेन के शक पर गहरी छानबीन की गई। ऑटोप्सी की रिपोर्ट ने भी आत्महत्या नहीं बताया। स्वयं गिरना और उठाकर गिराए जाने में चोटों के अंतर को उन्होंने स्पष्ट किया। ऑटोप्सी में उसके शरीर पर मारपीट के निशान भी उन्हें मिले, जिससे पुलिस के निर्णय को पुष्टि मिली। सुखबीर और उसके माँ बाप को हिरासत में लेकर पुलिस ने मुकदमा दायर कर दिया। सदमे से मनप्रीत खामोश हो गई। अब बस उसकी गवाही ही ससुराल वालों को बचा सकती है, पर वो चुप है। उसके सामने जब भी कोई अकस्मात घटना घटती है, बचपन से ही उसकी जीभ तालू के साथ चिपक जाती है। घटना की प्रत्यक्षदर्शी होते हुए भी बोल नहीं पाती और सही समय पर सच न बोल पाने के कारण बाद में वो स्वयं को बहुत कोसती है।
कई सच वो कह नहीं पाई और झूठ जीतता रहा। उसका मलाल उसे अब तक है। बचपन की बातें तो बचपन के साथ ही चली गईं। आज जिस दुर्घटना की वो प्रत्यक्षदर्शी गवाह है, उससे पैदा हुए अंतर्द्वंद से घिरी हुई वो निढाल और परेशान है। उसकी मानसिक यातना दुर्घटना में जुड़े अपनों और रिश्तों को लेकर है। उसकी जुबान खुल गई तो उसे इसकी बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी। परदेश में उसका घर छूट जाएगा और अगर नहीं बोली तो भी वो उस घर में जी नहीं पाएगी। दुर्घटना उसकी आंखों के सामने हुई है, वो क्या करे? इन परिस्थितियों में इस देश में कोई उसका मार्गदर्शन करने वाला नहीं। मार्गदर्शन करने वाली जेठानी तो ये दुनिया छोड़कर जा चुकी है। वो उसकी बहुत अच्छी सहेली भी थी। उसी ने मनप्रीत को अनजाने देश को अपनाना सिखाया। वो अपने घर में भी किसी को फ़ोन नहीं कर सकती थी। उससे मोबाइल फ़ोन ले लिया गया था। जिल उसे बार बार कह चुकी है, मन, tell the truth, God will help you. वो जिल को कैसे समझाएगी, सच बोल दिया तो देश लौटने के लिए पासपोर्ट कहाँ से लाएगी? वो भी ससुराल वालों के पास है। वापस जाने के लिए टिकट कहाँ से खरीदेगी? उसे एहसास हो गया है कि वो एक ऐसे मकड़ जाल में फंस चुकी है। लगता है उसे ससुराल वालों की बात माननी पड़ेगी, वही कहना पड़ेगा जो उसके ससुराल वालों का वकील चाहता है। कोर्ट में मुकदमा शुरू हो चुका है। उसे एक प्रत्यक्षदर्शी गवाह के रूप में पेश किया जाएगा। पम्मी के साथ वो कचहरी के कॉरिडोर में बैठी है। जज अपनी कुर्सी पर आकर बैठ गया है और ज्यूरी ने भी अपनी अपनी सीटें संभालनी हैं। पुलिस और डॉक्टर की गवाही और उनके साथ वकीलों की प्रश्नोत्तरी शुरू हुई है। उसकी बारी आने वाली है। बचाव पक्ष के लिए उसकी गवाही बहुत महत्वपूर्ण है। वो बहुत नर्वस है। जब तक कोर्ट की कार्यवाही चल रही है, कॉरिडोर में बैठी वो स्वयं को मजबूत कर रही है। उसके भीतर लगातार संवाद चल रहा है। विवेक रिश्तों को किनारे रख सच बोलने के लिए कह रहा है। उसका मन रिश्तों को प्राथमिकता दे रहा है। रिश्तों के टूटने से डर रहा है। ऊहापोह की स्थिति में उसका सिर दुखने लगा है। पिछली कई रातों से वो सो नहीं पाई। पम्मी आजकल हर समय उसके साथ रहता है और बार बार उसे वे वाक्य याद करवाता है जो वकील उससे कोर्ट में कहलवाना चाहता है, पर उसे वही याद है जो उसने देखा है। वो क्या करे, एक एक क्षण चलचित्र सा उसकी आंखों के सामने घूमता रहता है। गुरमीत के साथ बिताया एक एक पल याद आता है। इस देश की भाषा बोलने में वो असमर्थ थी। गुरमीत ने हंसते हुए कहा था, मन, मुझे भी पहले पहले यहाँ की अंग्रेजी समझने में परेशानी हुई थी। मैंने तो खूब टीवी प्रोग्राम देखे और पड़ोसन जिल से बातें की। बस भाषा बोलने की झिझक निकल गई तो भाषा पकड़नी आसान हो गई। गुरमीत ने उसे जिल से मिलवाया था।
पहली मुलाकात में ही जिल ने उसके हाथों को पकड़कर कहा था, Man, you are an innocent natural beauty. और उस दिन के बाद वो उससे बतियाने लगी थी। जिल ने उसे और उसकी जेठानी को अंग्रेजी बोलने में सशक्त किया था। परिकल्पना की ओढ़नी ओढ़कर वो उन नायिकाओं के देश में आई थी जो छुटपन से सुनी कहानियों में होती थीं। गोरी चिट्टी, लंबे सुनहरे बालों वाली, नखरा करती सलोनी हूरें। पर जिल नखरे वाली बिल्कुल नहीं थी। गुरमीत के लिए वो उतनी ही दुखी थी जितना स्वदेश में उसका परिवार। जिल ने तो गुरमीत के परिवार को फ़ोन करके कहा था कि वो गुरमीत के लिए लड़ेगी। जज ने उनके वकील यानी बचाव पक्ष के वकील को अगली गवाह लाने के लिए कहा। वकील की असिस्टेंट पैटी कचहरी के कमरे के बाहर कॉरिडोर में उसे लेने आई। उसका दिल जोरों से धड़कने लगा। उसे लगा कि उससे खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा। पैटी ने उसे पकड़ा और कोर्ट के कटघरे तक ले आई। वहाँ उसे कुर्सी पर बैठा दिया गया, जहाँ उसके सामने माइक था। जज ने उसे बड़े प्यार से पूछा, आर यू कंफर्टेबल? उसने हाँ में सिर हिला दिया। जज ने वकील की ओर देखकर कहा, you may proceed. Bible पर हाथ रखकर सच बोलने की कसम दिलवाई गई। वकील ने मनप्रीत को देखकर कहा, now tell them what happened that night. Manpreet को लगा उसकी सब इंद्रियों ने काम करना बंद कर दिया है, बस उसका दिल धड़क रहा है जिसकी आवाज़ वो सुन रही है और उसकी जीभ तालू के साथ चिपक गई है। उसका पति, सास, ससुर और जेठ सामने बैठे उसे घूर रहे हैं। उसका शरीर पसीने से भीग गया। उन सबके सामने कोर्ट की ज़मीन पर उसे गुरमीत की लाश पड़ी दिखाई दे रही है और उसकी बेबस खुली आंखें जो उसने उस रात देखी थी, उसी की ओर देखकर सच बोलने की गुहार लगा रही हैं। वो ज़मीन की ओर देख रही है। खून से लथपथ उसे अपनी लाश भी वहाँ नज़र नहीं आ रही है। दुर्घटना वाले दिन से लेकर आज तक उसे कई बार महसूस हुआ कि वो जिंदा नहीं, वो अपनी आत्मा है जो पम्मी के साथ खुद को घसीट रही है। वकील ने उसे इशारा किया, पर वो वकील द्वारा पढ़ाए गए सब वाक्य भूल चुकी है। पूरे कोर्ट में सन्नाटा है और उसके बोलने का इंतज़ार हो रहा है। कई पलों तक वो ज़मीन की ओर ही फटी डरी और सहमी आंखों से तकती रही। लोगों की स्थिरता टूटने लगी। ज्यूरी के सदस्यों ने पहलू बदलना शुरू कर दिया। जज ने स्थिति भांप ली। उसने बड़ी नम्रता से पूछा, आर you okay ma'am? उसे कुछ सुनाई नहीं दिया। उसे तो बस गुरमीत की आंखें ही दिखाई दे रही थीं, जिन्होंने उसके भीतर कुछ फूंक दिया कि उसकी तालू से चिपकी जीभ छूट गई और वो बोलने लगी और बोलती गई। सही और सच्ची घटना वर्णित करके ही रुकी और अंत में उसकी आंखें उससे भी अधिक कह गई। पम्मी की आंखों में क्रोध की अग्नि जल उठी और तपिश उस तक पहुंच गई। अपने आप को संभालते हुए उसने एक निवेदन पत्र जज साहब को आदर सहित प्रस्तुत किया, जो उसने हाथ से लिखा था कि सच बताने के बाद इस देश में अब उसके पास कोई घर नहीं रहेगा और वो अपने देश भी नहीं लौट सकती क्योंकि उसका पासपोर्ट ससुराल वालों के पास है, उसकी मदद की जाए।
गवाही के बाद उसके शरीर में सरसराहट हुई, संवेगों और भावनाओं का उछाल आया। वो अपनी आत्मा नहीं, जीती जागती मनप्रीत है। महसूस कर खुश हो गई। दुर्घटना के बाद पम्मी ने उसके कंधों पर झूठ का बोझा लाद दिया था। उसके नीचे वो दब घुट गई थी। उसे उतार कर वो बहुत हल्का फुल्का महसूस कर रही है। जिल ने उसे बाहों में भर लिया और उन दोनों को आभास हुआ कि गुरमीत भी उनसे लिपट गई है। अभी आपने सुनी एक बेहद मार्मिक और संवेदनशील कहानी अनुगूंज, जिसे लिखा था सुधा ओम ढींगरा जी ने और स्वर दिया था मैंने, यानी सीमा सिंह। बिना छानबीन करके लड़कियों को विदेशों में ब्याह देने की लालसा की नंगी सच्चाई प्रस्तुत करती हुई ये कहानी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। कल फिर मिलेंगे। आपका समय शुभ हो।